Hello everyone, welcome back to Sameena's Little World. तो जी आज हम अपने लिविंग रूम को एक कोजी लुक देने के लिए उसके लिए बना रहे हैं एक सोफ़े का कवर, जो कि हम इस बेडशीट को यूज़ करके बनाएंगे। ये हमारी बेडशीट 18 साल पुरानी है और आप देख सकते हैं इसका फैब्रिक कितना थिक है। ये फ़र वाली बेडशीट है, इसको धोने में हमें काफ़ी प्रॉब्लम आती है क्योंकि ये हाथ से धुलती है, मशीन में ये नहीं धुल पाती है। तो इसलिए हमने सोचा क्यों ना इस बेडशीट को यूज़ करके हम अपने सोफ़े का कवर बना लें और जब ये कट हो जाएगी तो हमारे लिए धोना भी इसको ईजी हो जाएगा। तो चलिए इसी बेडशीट को यूज़ करके हम बनाते हैं अपने सोफ़े का कवर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पर हमने बेडशीट को डबल फोल्ड किया है और हमारे सोफ़े की लेंथ के अकॉर्डिंगली और उसकी चौड़ाई के अकॉर्डिंगली हम इसको फोल्ड कर रहे हैं। आपका सोफ़ा जितना भी लंबा और चौड़ा हो उसी हिसाब से आप अपनी बेडशीट को कट करें। यहाँ पर ये 4 सीटर लंबा वाला सोफ़ा है तो उसी के हिसाब से हमने इसका मेजरमेंट ले लिया है। अब इस तरह से हमने इसको स्प्रेड किया है ज़मीन में और इंची टेप से हम इसका मेजरमेंट ले रहे हैं ताकि ये चारों तरफ से बराबर रहे। तो इसको हम कट करके निकाल देंगे और हमारा ये लंबे वाला जो सोफ़ा है उसका कवर बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। उसके बाद जो हमारे पास बेडशीट बच रही है वो आप देख सकते हैं इतनी चौड़ी है। इसमें से हम एल शेप का जो साइड वाला सोफ़ा है उसका कवर निकालेंगे और बाकी हमारे पास थोड़ा सा ये कपड़ा बच रहा है जो कि हम सोफ़े का ऊपर का कवर बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो पूरी बेडशीट इस तरीके से हमारी निकल गई है। अब जो एल शेप वाला सोफ़ा है वो लंबाई में थोड़ा छोटा है तो इस चादर में से उसकी जो लंबाई में से कपड़ा निकलेगा वो भी हम कट करके निकाल लेंगे। ये हैंडल वाला पार्ट है, वहाँ से हम ये कपड़ा निकाल देंगे ताकि जो हैंडल वाली जगह है वहाँ पे इस सोफ़े का कवर आराम से फिट हो जाए। अच्छा जी, इसका डिटेल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पे ही स्टिचिंग वाली प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पर हमने सोफ़े के कवर को डिटेल में बनाना बताया है कि अगर आपके पास एल शेप का सोफ़ा हो तो आप उसे कैसे सिल सकते हैं। तो अब आ जाते हैं मशीन पे और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साइड में इसमें लेस लगी हुई है और जहाँ से हमने इसको कट किया वहाँ से इसके फर निकल रहे हैं। इसके लिए हम यहाँ पर पाइपिंग लगा रहे हैं। 3 इंच चौड़े हमने पाइपिंग ली है। ये आप कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं, हमने कॉटन का ही कपड़ा लिया है मैच करता हुआ थोड़ा सा। और अब यहाँ पर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। सीधी तरफ से पाइपिंग के कपड़े को रखना है और इस तरह से सिलाई लगानी है। करीब आधा इंच का आप मार्जिन लेके सिलाई लगाएं अगर आपके पास भी इस तरह का फर वाला कपड़ा हो तो। तो जितना भी पार्ट हमने कट किया है सभी जगह पे पाइपिंग लगानी होगी। कॉर्नर्स पे आके कॉर्नर को अच्छे फिनिशिंग से बनाने के लिए आप इस तरह से देखिए आप निकाल दें मशीन में से इसको और उसके बाद यहाँ पर आप पाइपिंग को इस तरह से खड़ा करके मोड़ें और यहाँ पर एक कॉर्नर सा बना दें। यहाँ पे हमने एक कॉर्नर बना दिया है। अब इस कपड़े को दोबारा से पलटना है इस तरह से और इस साइड से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो हमारा जो कॉर्नर है वो बिल्कुल फिनिशिंग से बन जाएगा और पाइपिंग भी बिल्कुल फिनिशिंग से लग जाएगी। अब यहाँ पर सिंपल हमें वही आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेनी है।
तो यहाँ पर देखिए एक साइड से पाइपिंग को स्टिच कर दिया है, कॉर्नर इस तरह से फिनिशिंग से बन जाएगा। अब कपड़े को पलट लेना है और जो उल्टी साइड है इसकी रॉन्ग साइड, वहाँ पे हमें पाइपिंग को इस तरह से मोड़ के रखना है और यहाँ पर अब हमें सिलाई लगा लेनी है। कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो हमारी पाइपिंग बिल्कुल फिनिशिंग से लग जाएगी और जो भी इसमें साइड में से कपड़ा निकल रहा होगा, धागे निकल रहे होंगे, वो निकलना बंद हो जाएंगे। और अब हम इसको आराम से मशीन में वॉश कर सकते हैं क्योंकि इसकी लेंथ भी छोटी हो गई है एंड विड्थ भी छोटी हो गई है क्योंकि इसको हमने बना लिया है अपने सोफे का कवर। तो देखिए इस तरह से इसको मोड़ के लगाते जाना है और कॉर्नर पे आके थोड़ा सा इसको सेट करना है इस तरह से पकड़ के और फिर इस पर सिलाई लगानी है। कॉर्नर बना लेना है छोटा सा, फिर इस पर आप सिलाई लगा लें तो हमारा कॉर्नर पीछे से भी बिल्कुल फिनिशिंग से बन जाएगा और फ्रंट साइड से भी अभी हम आपको दिखाएंगे कि कॉर्नर कितनी फिनिशिंग से बन गया है। तो यहाँ देखिए हमारा ये कॉर्नर बन गया है बहुत अच्छे से और इसी तरह से हमने अपने सारे ही सोफे के कवर को स्टिच कर लिया है। चलिए अब बनाते हैं cushion कवर, वो भी इस प्लेन कपड़े को use करके। अगर आपके पास भी ऐसा कोई प्लेन कपड़ा पड़ा हुआ हो बट थोड़ा सा मोटा हो, थिक फैब्रिक हो, तो आप उससे आराम से cushion कवर बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये कपड़ा ले लिया है और इसको बनाने का मेथड बहुत ही ईजी सा है। जो भी आप cushion कवर बनाना चाहते हैं उसी को आप इस पर रख लें और इसका मेजरमेंट इस तरह से लें कि इसमें आधा आधा इंच चारों तरफ से एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए इसको कट कर लें। वो हमारा सिलाई का मार्जिन रहेगा। आप चाहें तो एक एक इंच का मार्जिन ले सकते हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो। तो यहाँ पर हमने इस तरह से मार्किंग कर ली और ये देखिए आधा आधा इंच का हमने मार्जिन ले लिया था। बस अब हम इसे कट कर लेंगे और आराम से इसे स्टिच कर लेंगे। अच्छा, आज जो ये हम cushion कवर बना रहे हैं ये बिना चेन वाले बना रहे हैं, जो कि आप इजीली घर में बना सकते हैं क्योंकि चेन लगाने में कई सारे हमारे सब्सक्राइबर्स को प्रॉब्लम आ रही है, उन्होंने पूछा था, तो हमने इसलिए ये वाला वीडियो बनाया है ताकि अगर आपके पास बड़े वाले cushion हो जैसे कि हमारे पास है तो उनके भी कवर आप बिना चेन के बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने ये दो कपड़े इस तरह से लिए हैं और इसको यहाँ पर फोल्ड कर दिया है। दूसरा वाला पीस जो है इसके ऊपर ही हमें इस तरह से रखना है और यहाँ से इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको भी हमने फोल्ड कर दिया है। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा पार्ट मोड़ा है ये करीब आठ उंगल के करीब है, यहाँ देख सकते हैं आप छः इंच मान लें। और ये हमारा पार्ट जो है इसको हमें कट कर देना है, यानी जो बैक साइड का पार्ट हमें बनाना है वो थोड़ा बड़ा रखना है, एक के ऊपर एक कपड़े को चढ़ा कर रखना है ताकि पीछे से ये जब हम इसको cushion को इंसर्ट करेंगे तो ये खुले नहीं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस इसको अब हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे, उसके बाद हम इसे स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये कमरबंद लिए हैं, नाड़ा जिसे कि कहते हैं, ये बीस रुपये का एक रोल हमें मिला है और इससे हम इसकी डिज़ाइनिंग करेंगे। तो हमारे जो cushion की लेंथ है उसके अकॉर्डिंगली हम इसको कट कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा के, यानी आधा आधा इंच एक्स्ट्रा हमने इसको लिया है और इतने बड़े बड़े हमें इसको कट कर लेना है इन डोरियों को। यहाँ पर हमने काफ़ी सारी डोरियों को कट कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर हमने लिया है मास्किंग टेप और उससे हम इसके जो चारों कॉर्नर हैं उनको स्टिक कर देंगे ताकि जब हम इस पर डिज़ाइन क्रिएट करें तो ये अपनी जगह से मूव ना करे। इसके बाद यहाँ पर हम इसका मेज़रमेंट ले रहे हैं, जितनी भी इसकी चौड़ाई हो या लंबाई हो उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें मार्किंग करें। तो यहाँ पर इसकी जो लंबाई आ रही है बाईस इंच आ रही है क्योंकि बीस इंच का हमारा एक cushion है और इसमें हमने 11 इंच पे इसका मार्किंग करी। उसके बाद सवा सवा इंच पे हम यहाँ पर अगेन मार्किंग कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा सा गैप लेते हुए देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर हमने पाँच निशान लगा लिए हैं सवा सवा इंच का मार्जिन लेते हुए। उसके बाद जो हमने ये डोरियों को कट किया है उनको इस पर लगा देना है। ग्लू को बिल्कुल कॉर्नर में लगाना है और इन डोरियों को स्टिक करते जाना है। इस तरह से हमने अपनी ये पांचों जो डोरियाँ हैं एक साइड में लगा दी हैं। अब इनको सामने से स्टिक नहीं करना है, बल्कि दूसरी साइड में हमने इसी तरीके की पांच डोरियाँ और कट करी हुई हैं, उनको भी यहाँ पर हम स्टिक कर रहे हैं। उसके बाद जो ये डोरियाँ रहेंगी इनको हमें सीधा कर लेना है बिल्कुल, यानी इनके जो बल हैं उनको निकाल देना है, स्ट्रेट करके इन्हें सीधा करके लगा देना है। अब जो दूसरे साइड के हमारी जो ये डोरियाँ हैं इनको इसके अंदर से निकालना है हमें जिगजैग पैटर्न में, यानी एक डोरी को ऊपर करना है और एक को नीचे करना है और इस तरीके से इसे निकालते जाना है। सारी ही डोरियों में यही प्रोसीजर को अप्लाई करना है। तो बस ये पैटर्न हमारा बन गया है। अब दूसरी साइड में भी ग्लू गन की हेल्प से इसको स्टिक कर देना है। बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ग्लू स्टिक अच्छी वाली यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। आप कितना भी इसको वॉश कर लें तो आप ग्लू गन की हेल्प से इस तरीके का डिज़ाइन आराम से बना सकते हैं। तो दोनों साइड से हमने इसको स्टिक कर दिया है और बीच बीच में भी हम थोड़ा सा ग्लू गन की हेल्प से इसको स्टिक कर रहे हैं ताकि जो इसका पैटर्न है वो इसी तरीके से बना रहे। बीच बीच में थोड़ी थोड़ी जगह पे आप ज़रूर से ग्लू गन की हेल्प से इसको स्टिक कर दें। अब इसको थोड़ा सा करेंगे डेकोरेट, जिसके लिए हमने थोड़े से स्टोन और सितारों को लिया है और इनको भी हम ग्लू गन की हेल्प से इस पर स्टिक कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें आप कुशन कवर स्टिच करने से पहले बनाएंगे तो स्टिचिंग के बाद इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छे से आ जाएगी। तो यहाँ पर जो लंबी वाली डोरियाँ हैं यहाँ पर भी हम ग्लू गन से इनको स्टिक कर दे रहे हैं ताकि ये अपनी जगह से मूव ना करें। और ये जो दो कपड़े हमने बैक साइड के कट करे थे इसमें हमने सिलाई लगा ली है एक एक साइड में। अब देखिए इसको इस तरह से रखना है और दूसरे वाले कपड़े को इसके ऊपर चढ़ा के रखना है। अब इनको हम बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेंगे और उसके बाद पिन की हेल्प से इनको टक इन कर देंगे ताकि ये अपनी जगह से मूव ना करें। अगर आपके पास इस तरीके की स्टिचिंग वाली पिन ना हो तो आप सेफ्टी पिन का भी यूज़ कर सकते हैं और फिर आप इस पर सिलाई लगाएं। अच्छा, सिलाई लगाने में आप ये बात ध्यान रखें कि जहाँ पर आपने ग्लू गन से इसको स्टिक किया है उसके ऊपर आप सिलाई मशीन ना चलाएं, क्योंकि सिलाई मशीन नहीं चलेगी और सुई टूट जाएगी। तो थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए, यानी कि आप जो ग्लू गन है उसको बिल्कुल किनारे पर लगा के इनको स्टिक करें और उसके बाद थोड़ा मार्जिन लेते हुए आप सिलाई करेंगे तो कुशन कवर आराम से और आसानी से सिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा डिज़ाइनर कुशन कवर बनकर रेडी हो गया है। और अब इतने बड़े कुशन पे बिना चेन वाला कवर कैसे चढ़ाना है वो भी आपको दिखा देते हैं। और बहुत ही आसानी से यह हमारा कुशन कवर बनकर रेडी हो गया है। तो आप लोग भी बिल्कुल टेंशन ना लें, अगर आपको चेन लगाने में प्रॉब्लम आती है तो इस तरीके से कुशन कवर बनाएं और अपने घर को डेकोरेट करें।
चलिए जी, अब बना लेते हैं एक टेबल मैट या table runner कह सकते हैं, कुछ डिफरेंट शेप और स्टाइल में। तो यहाँ पर हमने इसको सर्कल में कट कर लिया है इस कपड़े को और इसके नीचे हम लगाएंगे लाइनिंग। तो लाइनिंग आप सेम कलर की ले लें, बट हमारे पास जो था उसी को हमने यूज़ किया है और इनको पिन से हमने टक इन कर लिया है और आयरन भी किया था। उसके बाद हम इसकी लाइनिंग को चारों तरफ से कट कर रहे हैं, इससे ये फिनिशिंग से बनेगा। देखिए सिलाई में अगर आपको फिनिशिंग लानी है ना तो आप आयरन को यूज़ करें बार बार सिलाई करते टाइम। अब हमने इसमें लगा ली है सिलाई, यहाँ आप देख सकते हैं। अब इसको पलट लेंगे। थोड़ा सा हमने जो साइड वाला पार्ट था उसको खुला छोड़ दिया था मुंह को। अब इस मैट को पूरा हम सीधा कर लेंगे और इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अब यहाँ पर अगेन हम आयरन को यूज़ कर रहे हैं इसकी जो साइड्स हैं उनको अच्छे से सेट करने के लिए। बिना आयरन के अगर आप इस पर सिलाई लगाएंगे तो झोल भी आ जाएगा और बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो यहाँ तक करने के बाद जो इसका मुंह खुला हुआ था जहाँ से हमने इसको सीधा किया था उसको भी इस तरह से सेट कर लेना है और फिर आयरन कर लेना है ताकि जो हमारी सिलाई आए वो बिल्कुल फिनिशिंग से आ जाए। अब यहाँ पर हमें लगा लेनी है एक सिलाई, मगर उससे पहले हम इसको पिन से टक इन कर देंगे ताकि ये अपनी जगह से मूव ना करे और क्योंकि ये सर्कल शेप में है इसमें झोल आ सकता है तो आप बिना पिन को यूज़ करें इसको ना बनाएं। तो यहाँ पर ये हमारा स्टिच हो गया है। उसके बाद यहाँ पे हमने ली है चौक और एक इंच का मार्जिन लेते हुए हम एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। फिर हमने वही डोरी ली है और यहाँ पे हम पेंसिल की हेल्प से इसमें डिज़ाइन क्रिएट कर रहे हैं। तो देखिए ग्लू गन की हेल्प से हमने डोरी को स्टिक किया है, फिर पेंसिल रखी है, फिर से ग्लू गन की हेल्प से ग्लू लगाया है, पेंसिल को निकाल लेंगे, आगे की साइड में अगेन पेंसिल को रखेंगे, फिर ग्लू लगाएंगे और फिर स्टिक कर देंगे। बस यही प्रोसीजर करना है इसको चारों तरफ स्टिक करने के लिए। इससे एक बहुत ही प्यारा सा बोहो स्टाइल का पैटर्न क्रिएट हो जाता है और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन जाता है। बहुत ही इजी सा मेथड है, कोई स्टिचिंग की ज़रूरत नहीं है। ग्लू गन की हेल्प से आप इस तरीके का डिज़ाइन क्रिएट करें और खूब प्यारे प्यारे से अपने decor के मैट्स को रेडी करें अपने घर को सजाने के लिए। तो देखिए बहुत ही सस्ता, टिकाऊ और आसान सा डिज़ाइन हमने आपके साथ शेयर किया है, जिसमें कि बीस बीस रुपए की डोरियाँ लेनी है और बस उनसे डिज़ाइन क्रिएट कर लेना है। जो भी स्टोन्स वगैरह पड़े उनसे आप डेकोरेट कर सकते हैं। तो चलिए अब दिखाते हैं हम आपको इसका फाइनल लुक। जो हमने Sofa cover सिला था उसको हम यहाँ पे स्प्रेड करके दिखा रहे हैं और ये सर्दियों में तो बहुत ही कोजी लुक क्रिएट करेगा आपके लिविंग रूम में अगर आप इस तरीके का फर वाला सोफ़े का कवर बनाते हैं तो। तो ये लंबे वाले सोफे के कवर को हमने स्प्रेड कर दिया है, बाकी जो थोड़ा कपड़ा बचा था पतली वाला उसको हमने ऊपर की साइड में डाल दिया है। और ये है एल शेप वाला पार्ट, यहाँ पर भी हमने इस कवर को स्प्रेड कर दिया है। हैंडल वाले पार्ट में आप देख सकते हैं थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए हमने इसे कट किया था और कॉर्नर से कट करके पाइपिंग लगा दी थी। अब इसको भी यहाँ पे अंदर की तरफ इंसर्ट कर देंगे ताकि बैठने से ये मूव ना करे। तो इस तरह से हमारे इस सोफे का कवर बहुत अच्छे से सेट होकर बन गया है और पूरी की पूरी बेडशीट आराम से अच्छे से यूज़ हो गई है। तो देख सकते हैं ये सोफे का कवर बिछ गया है। अब यहाँ पर हम लगा देंगे अपने cushion के कवर्स और दिखाते हैं पूरा लुक अपने इस लिविंग रूम का।
तो फ्रेंड्स यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।